नमस्कार दोस्तों, GRY 2 India YouTube channel में आपका स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं MS PowerPoint के टॉप 10 एमसीक्यू सीरीज में। तो चलो दोस्तों सेशन को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला एमसीक्यू क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर देखिए। सबसे पहला क्वेश्चन यहाँ पे माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट एक नई रिक्त प्रस्तुति बनाने के लिए, मतलब यहाँ पे क्रिएट ये न्यू ब्लैंक प्रेजेंटेशन बनाने के लिए किस ऑप्शन का यहाँ पे यूज किया जाता है वो यहाँ पे आपको बताना है। तो उसके लिए select new in office menu पे क्लिक करके आप क्या कर सकते हैं, न्यू प्रेजेंटेशन बना सकते हैं या फिर कंट्रोल के साथ एन शॉर्टकट की यूज कर सकते हैं। दूसरी बात करें, प्रेजेंटेशन यहाँ पे बनाने के लिए जो प्रेजेंटेशन बनता है पावर पॉइंट में वो स्लाइड के थ्रू बनता है। MS PowerPoint का एक्सटेंशन यदि पूछे डॉट पी पी टी एक्स, ये भी यहाँ पे आपको ध्यान रखना है। ओके, चलो next second number question, Microsoft PowerPoint slide show शुरू करने के लिए शॉर्टकट की कौन सी है? तो स्लाइड शो शुरू करने के लिए जो शॉर्टकट की है वो है F5। F5 से क्या होता है, स्लाइड शो होता है। क्या होता है, स्लाइड शो। नेक्स्ट क्वेश्चन बात करें थर्ड नंबर के MS PowerPoint में अधिकतम जूम कितना होता है? तो यहाँ पे मैक्सिमम जूम की जब बात करें तो MS PowerPoint में 400 परसेंटेज और यदि मिनिमम की बात करें तो यहाँ पे 10% होता है। और डिफ़ॉल्ट की बात करें कितना होता है, 60% डिफ़ॉल्ट होता है MS PowerPoint में। ओके, तो यहाँ पे सही ऑप्शन रहेगा ए ऑप्शन यहाँ पे राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या fourth, very important, the shortcut key combination for insert a new slide. New slide के लिए यहाँ पे MS PowerPoint में शॉर्टकट की बतानी है। तो न्यू स्लाइड के लिए कंट्रोल के साथ एम यूज किया जाता है। किस लिए? न्यू स्लाइड के लिए कंट्रोल के साथ एम। कंट्रोल ई का मतलब एलाइन को क्या करना हो, सेंटर करना हो तो यूज किया जाता है। बात करें control A, select all command होता है, सेलेक्ट ऑल। और कंट्रोल एस की बात करें वो सेव कमांड होता है। ओके दोस्तों, तो यहाँ पे ये इतना ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन बात करें fifth number, MS PowerPoint निम्नलिखित में से कौन सा एक दृश्य नहीं है? मतलब यहाँ पे जो व्यू नहीं है वो बताना है। तो यहाँ पे कौन सा व्यू नहीं होता है वो आपको बताना है। तो स्लाइड व्यू होता है, स्लाइड शो होता है जिसकी शॉर्टकट की अभी हमने बात की थी F5 होती है। आउटलाइन व्यू होता है, जो प्रेजेंटेशन व्यू यहाँ पे नहीं होता है। तो सही ऑप्शन कौन सा हो जाएगा यहाँ पे, डी ऑप्शन यहाँ पे राइट हो जाएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या सिक्स, माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट प्रस्तुत निम्न में से एक संग्रह है। मतलब यहाँ कलेक्शन किसका है? तो यहाँ पे पावर पॉइंट में पिक्चर, साउंड, वीडियो यहाँ सबका यूज किया जाता है। लेकिन यहाँ पे सिक्स नंबर क्वेश्चन का जो आंसर होगा तो यहाँ पे ध्यान रखें ये पावर पॉइंट का कलेक्शन पूछा है तो यहाँ पे इनका कलेक्शन यहाँ पे नहीं होता है। स्लाइड का होता है, हैंड आउट का होता है, स्पीकर नोट का होता है और आउटलाइन का होता है। तो सही ऑप्शन रहेगा डी ऑप्शन यहाँ पे राइट होगा दोस्तों। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या सेवन की बात करें, निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रस्तुति ग्राफिक्स सॉफ्टवेयर है? ग्राफिक्स सॉफ्टवेयर बताना है यहाँ पे। तो ग्राफिक्स सॉफ्टवेयर के अंदर जो आता है अपना MS Powerpoint एक ग्राफिक्स सॉफ्टवेयर है। एम एस एक्सेल जो एक वर्कशीट है और इसको क्या कहा जाता है? स्प्रेडशीट। एम एस एक्सेल को स्प्रेडशीट कहा जाता है। ओके, और एम एस वर्ड को डॉक्यूमेंट क्रिएट किया जाता है। ओके दोस्तों, और यहाँ पे एक्सटेंशन की बात करें डॉट डी ओ सी एक्स याद रखना है और एक्सेल का एक्सटेंशन आपको डॉट एक्स एल एस याद रखना है। ओके दोस्तों, नेक्स्ट बात करें एट नंबर क्वेश्चन की कि माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट में निम्न में से कौन सी विधि वर्तमान प्रस्तुति में एक नई स्लाइड सम्मिलित कर सकती है? नई स्लाइड किस तरीके से ली जाती है वो यहाँ पे आपको बताना है। एट नंबर क्वेश्चन का आंसर दीजिए। तो राइट क्लिक करके आप स्लाइड पैनल में जाके चूज कर सकते हैं नई स्लाइड, फ्रॉम इंसर्ट मेन्यू में जाके न्यू स्लाइड ले सकते हैं, क्लिक व्यू स्लाइड बटन पर आप टूल बार पे क्लिक करके कर सकते हैं। तो सही ऑप्शन रहेगा all of the above, D option इसका राइट हो जाएगा। क्वेश्चन संख्या एट और क्वेश्चन संख्या अब नाइन की बात करें, माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट में निम्नलिखित में से कौन स्लाइड डिजाइन का हिस्सा नहीं है? जो डिजाइन का जो हिस्सा नहीं है वो यहाँ पे बताना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं डिजाइन टेम्पलेट एक हिस्सा है, कलर स्कीम हिस्सा है, एनिमेशन स्कीम हिस्सा है, लेकिन स्लाइड लेआउट एक हिस्सा नहीं है। तो डी ऑप्शन राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या टेन कि माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट में निम्नलिखित एक स्लाइड का संक्रमण प्रभाव नहीं है, मतलब ट्रांजिशन जो इफेक्ट जो नहीं है वो बताना है। तो यहाँ पे ट्रांजिशन इफेक्ट की जो बात करें, वाइप ऑल ओवर होता है, डिजोल्व, यहाँ पे डिजोल्व एक ट्रांजिशन इफेक्ट नहीं है, तो यहाँ पे सही ऑप्शन हो जाएगा दोस्तों बी ऑप्शन यहाँ पे राइट हो जाएगा। तो दोस्तों ये थे टॉप टेन क्वेश्चन जो MS Powerpoint से रिलेटेड। यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो दोस्तों मैं अपना ये वीडियो शेयर ज़रूर करें। तो आज के वीडियो में इतना ही, थैंक यू.